Hello students, welcome to the Future Academy. We are here for a better future. Let's learn, let's start the video. So आज के इस सेशन में हम प्रश्न पत्र तीन स्टैंडर्ड टेन हिंदी सब्जेक्ट में प्रश्न पत्र तीन का सॉल्यूशन करने वाले हैं। सेक्शन ए का सॉल्यूशन हमने ऑलरेडी कर दिया है, इसका वीडियो यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है। ऊपर जो आई बटन दिखाई दे रहा है वहां पे क्लिक करोगे तो आपको इस वीडियो की लिंक मिल जाएगी। सेक्शन ए को देखिए, फिर सेक्शन बी को सॉल्व कीजिए, ज्यादा मजा आएगा और आपका पूरा प्रश्न पत्र यहाँ पे ए बी सी ऐसे करके हो जाएगा। तो आज के इस सेशन में हम बात करने वाले सेक्शन बी की, जो पद्य विभाग होता है, आपके पोएम के रिलेटेड प्रश्न यहाँ पे पूछे जाते हैं, तो इसको हम देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पहला प्रश्न आप देख सकते हो एमसीक्यू है, नंबर फिफ्टीन है, इंद्र के अनुसार कहाँ रहना तोते की मूर्खता थी। ऑप्शन आपके पास है ए जंगल में, ऑप्शन बी है डाली पर, सी है नदी के किनारे और डी है सूखे तरु पर। तो यहाँ पे उत्तर आता है कि सूखे तरु पर जो तोता वहां पे रहता था उसने ये डिसाइड किया था, तय किया था कि मैं सूखे तरु के साथ ही रहूंगा, अपनी जान जाए तब तक। तो ये उसकी सबसे बड़ी मूर्खता थी। ऐसा किसको लगता है? इंद्र देवता को लगता है। ठीक है, देन नेक्स्ट है सिक्सटीन नंबर, नाम जपने का साधन कौन सा है? आप कैसे नाम जप सकते हो? ऑप्शन आपके पास है ए धोती, बी माला, सी जाप मंत्र और सॉरी जाप यंत्र और डी है नाम यंत्र। तो आपको पता है कि हम किससे नाम जपते हैं। अगर आपको माला फिरनी सॉरी आपको भगवान का नाम लेना है एक सौ आठ बारी, तो आपको पता है कि माला आती है, आप उसके एक एक मणके को घुमाते जाइए और आप भगवान का नाम जप सकते हैं, नाम ले सकते हैं। तो उत्तर आता है माला। ठीक है, माला सही आंसर है। जाप यंत्र और नाम यंत्र लिखकर मत आना। ओके, ये आपको कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ऐसा वाला ऑप्शन यहाँ पे दिया जाता है। नंबर सेवेंटीन है, कृष्ण ने किस ग्रंथ की रचना की थी? ये सबको पता है, भगवत गीता। ये किसी छोटे बच्चे को भी पूछा जाए ना तब भी वो आंसर दे देगा कि भगवत गीता की रचना श्री कृष्ण भगवान ने की थी। देन नेक्स्ट यहाँ पे है सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तीन मार्क्स है, तीन आपको फिलिंग द ब्लैंक्स दिए गए हैं, ऑप्शंस भी दिए गए हैं इसमें। नंबर एटीन है, रैदास प्रभु को स्वामी मानकर खुद को क्या मानते हैं? सिपाही मानते हैं या फिर दास मानते हैं? तो सही आंसर आता है वो अपने आप को दास मानते हैं। देन नेक्स्ट है नाइनटीन, यमुना किनारे कदम की डाल पर रसखान डैश रूप में बसना चाहते हैं। अगर कदम की डाल पर रहना है तो वो मृग तो बन ही नहीं सकते। आपको पता है मृग का मतलब होता है हरिण, और हरिण कभी कदम की डाल पर नहीं रह सकता। तो आंसर आता है पक्षी। वो पक्षी बनकर कदम पेड़ पर उसकी डाली पर रहना चाहते हैं। देन नेक्स्ट यहाँ पे है ट्वेंटी, नवयुग के नयनों में डैश के जलते हुए पुंज भरे हैं, अग्नि के या फिर वायु के। अगर जलते हुए पुंज की बात है तो यहाँ पे आएगा कौन जलता है, किससे हम जला सकते हैं, तो अग्नि। तो अग्नि इज द करेक्ट आंसर, अग्नि के जलते हुए पुंज भरे हुए हैं। तो यहाँ पे आंसर आता है दास, और यहाँ पे आंसर आता है पक्षी, और इसमें आता है अग्नि। ठीक है, देन नेक्स्ट यहाँ पे निम्नलिखित वाक्यांश चुनकर, सही वाक्यांश चुनकर वाक्य को फिर से लिखना है, तीन मार्क्स में है।
नंबर ट्वेंटी वन है, खरहा भागने लगा, क्यों भागता है वो? ऑप्शंस आपके पास से ए शिकारी कुत्ता पीछे पड़ा था, बी खाना खत्म हो गया था उसकी तलाश में, ऑप्शन सी है लोमड़ी उसके पीछे भाग रही थी। तो कौन सी वजह से खारा भाग लग, भागने लगा था? तो यहाँ पे उत्तर आता है शिकारी कुत्ता उसके पीछे पड़ा था और इस वजह से वो भाग रहा था। नेक्स्ट है कांप उठे प्रतिपक्षी जनगण। यहाँ पे पोएम की लाइन भी पूछते हैं, देखो तो आपको पोएम की लाइन भी पता होनी चाहिए, ऐसा नहीं है वरना आप एक मार्क्स घुमा देंगे। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस हैं, उनके अंतस्थल सिहरे भी है ज्वलित अग्नि के पुंज भरे, सी है यहाँ पे सुनिए वचन उछाह भरे। तो यहाँ पे कांप उठे प्रतिपक्षी जनगण उनके अंतस्थल सिहरे, ये उत्तर आता है। देन नेक्स्ट यहाँ पे है ट्वेंटी थ्री नंबर, सच्चा साधु दिखाई देने के लिए मुंडन करा लीजिए। ऑप्शन आपके पास है जिससे आपका ज्ञान बढ़ता रहता है, ऑप्शन बी है जिससे आपका सिर सिप की तरह चमकता रहेगा, और सी ऑप्शन है जिससे आपके सिर का सारा भार या फिर आपके सिर का भार उतरता रहे। तो यहाँ पे ऑप्शन ब जो है वो सही आता है, जिससे अगर मुंडन कराते हैं साधु, जो साधु बने रखने का ढोंग करते हैं, ऐसे लोग अगर मुंडन कराते हैं तो उनकी जो सिर होता है उनका वो सिप की तरह चमकता रहता है, वो चमकीला बन जाता है। ओके, देन नेक्स्ट यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर 24 और 25 जो है प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में आपको यहाँ पे लिखने हैं, दोनों का एक एक मार्क्स है। 24 है जन जन के हृदय में कौन सी नदियां बसी है? तो यहाँ पे आपको लिखना है गंगा यमुना जैसी नदियां जन जन के हृदय में बसी है। नंबर 25 दिखावा करते हुए साधु कैसा व्यवहार करता है? तो आप लिख सकते हैं कि दिखावा करते हुए साधु हाथ में गौमुखी लेकर माला फेरता रहता है और ऊपर से विनम्र बना रहता है। सुंदर वो अंदर से छल कपट करने से भी नहीं चुकता। तो आपको ऐसा उसका आंसर लिखना है, ठीक है। देन नेक्स्ट यहाँ पे है ट्वेंटी सिक्स नंबर, दो तीन वाक्य में उत्तर लिखिए, ये है ट्वेंटी सिक्स नंबर, यहाँ पे ऑप्शन है, आप ये लिख सकते हो या फिर आप ये लिख सकते हो, एक लिखोगे आपको दो मार्क्स यहाँ पे मिल जाएंगे। नंबर ट्वेंटी सिक्स है कश्मीर में हवा चलने पर वातावरण कैसा होता है? तो आप उत्तर में लिख सकते हो कश्मीर में हवा चलने पर वातावरण बहुत सुंदर हो जाता है, यहाँ की हवा में गीत संगीत की लह स्वर लहरी का आभास होता है, लगता है हवा में किसी नई नई जंग गजल का स्वर गुजरा हो, ऐसा लगे कि हवा भी कुछ गा रही है, गुनगुना रही है, ऐसा आपको वहां पे लगेगा। उसके ऑप्शन में आपको प्रश्न पूछा है कि कवि के अनुसार बकरी में सुंदरता कब प्रकट होती है? तो यहाँ पे आप लिख सकते हो कि कवि के अनुसार बकरी में सुंदरता उस समय प्रकट होती है जब वह अपने दो पैरों पर खड़ी होकर कांटों के बीच से नन्ही नन्ही पत्तियां खाती है, उस वक्त उसके अंदर सुंदरता प्रकट होती है, ठीक है। देन नेक्स्ट यहाँ पे है जो तीन चार या फिर चार पाँच वाक्य में आपको उत्तर लिखने हैं, कोई भी एक लिखना है, यहाँ पे आपको तीन मार्क्स मिल जाएँगे। ट्वेंटी सेवन नंबर है, संत रैदास जी ने स्वयं को क्या क्या कहकर संबोधित किया है? तो ये वाला जो प्रश्न है, वो है आपका <clears throat> चैप्टर वन जो है, उसमें से लिया गया है। आप प्ले लिस्ट में से जाकर या फिर यहाँ पे ऊपर जो आई बटन दिखाई दे रहा है, वहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको एक प्ले लिस्ट मिल जाएगी जिसमें चैप्टर वन से लेकर आपका लास्ट चैप्टर जो है ट्वेंटी फोर वहाँ तक का सारा यहाँ पे हमने सॉल्यूशन किया है। तो वीडियो सारे अवेलेबल है स्वाध्याय के, आप वहाँ जाके ये वाला प्रश्न ढूंढ सकते हो। चैप्टर वन का वीडियो निकालोगे, उसमें ही आपको ये उत्तर मिल जाएगा। देन नेक्स्ट है, रसखान श्री कृष्ण का सामीप्य किन किन रूपों में या किस प्रकार चाहते हैं तो ये वाला जो प्रश्न है यहाँ पे वो है चैप्टर थ्री का। तो आप चैप्टर थ्री को ओपन कीजिए, वहाँ पे आपको इसका उत्तर मिल जाएगा। देन नेक्स्ट है यहाँ पे आशय स्पष्ट कीजिए, जन्म जन्म की पूंजी पाई जग में सब खोवायो। जो ये वाला प्रश्न है वो चैप्टर फाइव से लिया गया है, पोयम मीरा का, मीरा के बाई के बारे में जो पोयम है उसमें से लिया गया है। तो चैप्टर फाइव का आप वीडियो ओपन कीजिए स्वाध्याय का, उसमें आपको मिल जाएगा। और वह वसुदेव बना कुटुंबकम, ये वाला चैप्टर सेवन से लिया गया है, तो सेवन नंबर का जो चैप्टर है उसकी लिंक ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे इसका उत्तर भी मिल जाएगा। तो हो गया आपका ये सेक्शन बी पूरा हमने यहाँ पे सॉल्व कर दिया है। आई होप कि आपको वीडियो में ये जो सेक्शन है वो पसंद आया होगा, आपको समझ में आ गया होगा। पसंद आने से ज़्यादा ज़रूरी है आपको समझ में आना। अगर आपको समझ में आ गया है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए कि आपको कैसा लगा ये वीडियो, आप अपने फीडबैक दीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। हम आपके लिए सेक्शन सी जल्द ही लेकर आएँगे और इसमें आपका पूरा ग्रामर सॉल्व कराएँगे। सो तब तक मिलते हैं। Take care all of you and bye.